शीमा दोम्रेमेडिस में आपको स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि आकिर भगवान शिव ने अपने हाथ में त्रिशूर, डम्रू, नाग, चंदर्मा की उत्थाम लिया कभी वज़ा आपने सोचा आप जब भी शिव जी की तस्वीर देखते हैं तो एक हाथ में डम्रू दिखता है, दूसरे में त्रिशूर दिखता है, गले में नाग लटकरा होता है और सिर्फ पर होती है चंदर्मा अब हम आपको बताएंगे कि भगवान शिव जी के एक हाथ में डम्रू, त्रिशूर, गले में नाग और सिर्फ पर चंदर्मा होने की वज़य क्या है, कहानी क्या है शिर्फ पुरान में भगवान शिव जी से जड़ी कई बातें हमारे उनके बारे में बताये गया है भगवान शिव जी को सही परकार के अस्तुरू को चलाने महारत हासिल है लेकिन भगवान शिव जी के लिए धनूश और तिशिल को प्रमुख माना जाता है भगवान शिव जी के धनूश का नाम पिनाख था मानना जाता है कि सृष्टी में जब भगवान शिव जी प्रकट हुए तुमके साथ रज, तम और सत गुन भी प्रकट हुए इन्ही तीन गुनों से मिलकर भगवान शिव जी का त्रसूर बना है जब सुष्टे में सरसुती पैदा हुई तो उनकी वानी से ध्वनी पैदा हुई लेकिन ये ध्वनी सुल और संगीत भीहीन थे आवास में संगीत पैदा करने के लिए भगवान शिर्षी ने 14 वार डंबरू बजाया और नुर्ट दिकिया इससे ध्वनी व्याकरण और संगीत के ताल का जन गुए इस तरह भगवान शिर्षी जी के डंबरू के उत्पती हुई वही भगवान शिर्षी के गले में लटके वे नाग के बारे वे पुरानों में बताये गया है यह नागों के राजा वासुकी नाग वासुकी भगवान शिर्षी के परमभक्त थे जिसके कारण भगवान शिर्षी ने उन्हें आबूशिन की तरह गले में लिपिटे रहना का वर्दान दिया भगवान शिर्षी के सिर्फ पर चंदर्मा भी दिखता है पौरनी कताओं के मुताबिक राजा दक्ष ने चंदर्मा को श्राब दिया था इस स्राब से बचने के लिए चंदर्मा ने भगवान शिव जी की कई सालों तक वोर तपस्या की चंद्रमा की तपस्या से खुश होकर भगवान शिव जी ने चंद्रमा की जीवन की रक्षा की और चंद्रमा को सिर्फ पर धार्म कर लिया भगवान शिव जी के बारे में शिव पुरान में विस्तार से बताया गया है कहा जाता है कि खास करके सावन के महीने में बगवान शिर्व जी स्रिष्ठी पर राज करते हैं क्योंकि बगवान विश्व इस महीने में पातालोक में चले जाते हैं तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजी धन्यवार